क्या आप अपने एलआईसी पॉलिसी को एक साल के बाद सरेंडर करना चाहते हैं? अगर आप इस बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो पर बने रहिए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज और स्वागत करते हैं आपको हमारे यूट्यूब के चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, इस चैनल को Subscribe कर लीजिए और अगर आपको वीडियोस अच्छा लगे तो उसे अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप, Facebook इन सब पर Share जरूर करिए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बता देते हैं कि एक साल के बाद यानी कि आपने पॉलिसी चालू की है और पॉलिसी चालू करने की डेट से एक साल के बाद अगर आप पॉलिसी को सरेंडर करना चाहते हैं तो क्या ये पॉलिसी आप सरेंडर कर सकते हैं? सरेंडर करने के बाद क्या आपको पैसा रिफंड मिलेगा? इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले एक ज़रूरी बात आपको बता दें कि कोई भी एलआईसी की पॉलिसी एक साल के बाद आप सरेंडर नहीं कर पाएंगे। हाँ, वहीं पर अगर आपने सिंगल प्रीमियम का अगर आपने पॉलिसी ले रखा है, यानी कि आपने फिक्स्ड डिपॉजिट कर रखा है एलआईसी में, तो ऐसे पॉलिसी को यानी कि सिंगल प्रीमियम वाली पॉलिसी को आप एक साल के बाद आप सरेंडर करके जो भी पैसा है आप उसे वहां से रिफंड ले सकते हैं। लेकिन अगर आपका पॉलिसी कोई रेगुलर पॉलिसी है, यानी कि आप हाफ ईयरली में प्रीमियम पेमेंट करते हैं, एक ईयरली में पेमेंट करते हैं, मंथली या फिर क्वार्टरली में अगर आप प्रीमियम को पे कर रहे हैं और ऐसे पॉलिसी को अगर आप सरेंडर करना चाहते हो वो भी एक साल के बाद, तो ऐसा पॉलिसी आप सरेंडर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एलआईसी की जो भी पॉलिसी होता है उसमें आपको मिनिमम तीन साल आपको प्रीमियम भरना पड़ता है, इसके बाद आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ एलआईसी की जो नई पॉलिसी आपने ले रखी है, यानी कि दो हज़ार बीस या फिर इक्कीस के बाद से जो भी पॉलिसी आपने लिया हुआ है, ऐसे पॉलिसी में आपको कम से कम दो साल आपको प्रीमियम पेमेंट करना पड़ता है, इसके बाद आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। इसलिए मैं आपको क्लियर एक बात बता दूं कि आप अपने पॉलिसी को एक साल के बाद आप सरेंडर नहीं कर सकते हैं। अगर आप सरेंडर करना ही चाहते हैं तो आपको कम से कम जो मिनिमम जो पीपीटी यानी कि प्रीमियम पेइंग जो टर्म है, यानी कि मिनिमम इतना साल आपको प्रीमियम पेमेंट करना होगा, उसके बाद यह पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें कि एलआईसी की जो सरेंडर की जो प्रोसेस है ये बिल्कुल बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको अपना एलआईसी की जो सर्विसिंग ब्रांच ऑफिस यानी कि जो भी आपका नज़दीकी ब्रांच ऑफिस है वहाँ पर जाना है। जाने के बाद आपको सरेंडर की फॉर्म लेना है, उसको फिलअप करना है। इसके साथ ही साथ आपका original policy bond, bank account की जेरॉक्स, पैन कार्ड की जेरॉक्स, इन सब सारे डॉक्यूमेंट्स को आपके एलआईसी की पॉलिसी सरेंडर करने के लिए एलआईसी की जो ऑफिस है वहाँ पर आपको जमा करना है। इसके बाद सात से दस दिन के अंदर आपका पॉलिसी का सरेंडर कर दिया जाएगा और उसका जो भी रिफंड है, जो भी आपका वहाँ पर सरेंडर वैल्यू, जो भी अमाउंट है, जो भी पैसा है, ये सारे आपका बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। इस तरह से आप अपने पॉलिसी को एलआईसी की ऑफिस में जाकर वहाँ पर आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं और आपका पैसा आप रिफंड ले सकते हैं। लेकिन अगर आप पॉलिसी को सरेंडर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ये देखना चाहिए कि आपका पॉलिसी में आपको सरेंडर वैल्यू के तौर पर कितना पैसा आपको दिया जा रहा है, क्योंकि एलआईसी के पॉलिसी को सरेंडर करने से आपका नुकसान होता है, यानी कि जो भी पैसा आप डिपॉजिट करते हैं ये सारे पैसा आपको रिफंड नहीं मिलता है, वहाँ से आपको लगभग फोर्टी टू थर्टी परसेंट आपका पैसा वहाँ पर नुकसान हो जाता है।
वहीं पर अगर पॉलिसी को सरेंडर नहीं करते हैं और पॉलिसी को ऐसे ही मैच्योरिटी तक अगर आप रख देते हैं तो ऐसे वक्त आपका पॉलिसी में आपने जो भी पैसा रखा हुआ है मैच्योरिटी के टाइम में वो बोनस के साथ, इंटरेस्ट के साथ आपको उस वक्त रिटर्न मिलता है। लेकिन इससे पहले अगर आप पॉलिसी को क्लोज करते हैं, सरेंडर करते हैं तो आपका पैसा नुकसान हो जाता है। वहीं पर पॉलिसी को एक साल के बाद आप सरेंडर नहीं कर सकते हैं, कम से कम दो साल प्रीमियम पेमेंट करना पड़ेगा, मिनिमम तीन साल पेमेंट करना पड़ेगा, इसके बाद आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो जानकारी है ये आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपका पॉलिसी को अगर आप सरेंडर करना चाहते हैं तो आपको बता दें कि आप एक प्रीमियम, दो प्रीमियम, तीन प्रीमियम जमा करने के बाद पॉलिसी को आप सरेंडर नहीं कर पाएंगे। आपको कम से कम दो साल या फिर तीन साल आपको पॉलिसी में प्रीमियम जमा करना पड़ेगा, इसके बाद आप पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं या फिर मैच्योरिटी तक आप रख सकते हैं। तो अगर आपका कुछ भी सवाल है तो नीचे कमेंट में बताइए, अगर आपका कुछ भी डाउट है उसे भी कमेंट में पूछिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। कुछ और अगर जानकारी चाहिए तो आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं। चैनल पर ऐसे बहुत सारे वीडियोस हमने दी हुई है जिसे आप देखकर बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप यहां से ले सकते हैं और बहुत कुछ जान भी सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। चैनल को Subscribe करिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो से अगर आपको अच्छा लगे तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ Share करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।